Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the dailycurrentaffairs of 13th of April 2022. तो गाइस आज है तारीख 13 अप्रैल 2022 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट उससे पहले गाइस अगर आप लोगों को इस टॉप News Analysis यानी टीएनए का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, आप सभी लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक मिल जाएगा, वो टेलीग्राम का लिंक है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। अदरवाइज उस प्रकार से अगर चैनल नहीं मिलता है तो डायरेक्टली टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना DeepakYadavEducation, आपके सामने तीन चैनल पॉपअप होंगे और इन तीनों को ही जाकर ज्वाइन कर लेना। DeepakYadavEducation एक आंसर राइटिंग वाला है और एक चैनल के आगे upsc लिखा हुआ है और एक चैनल के आगे कुछ नहीं लिखा हुआ। यहाँ पर भी आपको 12,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स देखने को मिल जाते हैं। तीनों चैनल पर आपको डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ, डेली The Hindu का PDF, important digital notes, plus यहाँ पर Indian Express के एडिटोरियल्स वगैरह भी सेंड कर दिए जाते हैं, डेली आंसर राइटिंग वगैरह भी यहाँ पर आपको मिल जाती है। तो बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अब मैंने यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लगा दिए हैं, मतलब कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से सुनना है। लास्ट में मैंने कुछ क्वेश्चंस लगाए हैं, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। तो लास्ट में इसको सॉल्व करोगे ना तो एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा कि हाँ यार मैंने वीडियो काफ़ी अच्छे से सुना है और ये सारे क्वेश्चंस मैं सॉल्व कर पाया हूँ। बढ़ते हैं आगे। नाउ यह है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल और एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात की गई है पीएलआई स्कीम के बारे में, मतलब कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। यहाँ पर हम लोग अच्छे से सीखेंगे ये पीएलआई स्कीम होती क्या है, कैसे वर्क करती है। लेकिन मुद्दा ये निकल कर आता है, आप देख पाओगे Indian Express के अंदर इसको पब्लिश किया गया कि भाई जो पीएलआई स्कीम है इसको हम लोग मॉनिटर कर पाएँ, इसको हम लोग देख पाएँ कि जो कंपनीज इस स्कीम के अंदर कवर हो रही हैं उतना उन्होंने कितना वैल्यू एडिशन किया है, किस प्रकार से वो वर्क कर रही हैं, उनका एक डेटाबेस को प्रिपेयर किया जाए। ये सारी बातें यहाँ पर करने के बारे में चर्चा की गई है। आप देख पाओगे पूरा आर्टिकल यहाँ पर इसके ऊपर पब्लिश हुआ है। तो इशू क्या है, इशू ये है कि नीति आयोग ने यहाँ पर स्टार्ट किया है ये वर्क और बोला कि जो पीएलआई स्कीम है मतलब प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, ये स्कीम क्या होती है आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा। इस स्कीम के अंदर काफ़ी सारी कंपनीज हैं, उन्होंने जो भी वैल्यू एडिशन किया है, अपनी कंपनीज को ग्रो किया है, उन सारी चीज़ों को ट्रैक करने का मेजर ऑब्जेक्टिव यहाँ पर हम लोग रखने वाले हैं। उनको ट्रैक करेंगे, वो डेटा वगैरह कहाँ पर स्टोर होता है वो अभी हमारे पास कोई भी ऐसी सुविधा नहीं है, तो उस डेटा वगैरह को अच्छे से स्टोर किया जाएगा। यहाँ पर आप देख पाओगे ये सारा काम करने के लिए एक ग्रुप है और वो जो ग्रुप है उसका नाम है ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज। अब ये जो ग्रुप ऑफ सेक्रेटरी है इसको बनाया गया था जून 2020 के अंदर। इसका मेन काम क्या है कि जो पीएलआई स्कीम के अंदर बॉटलनेक्स हैं, जो परेशानियां, जो प्रॉब्लम्स आपको पीएलआई स्कीम में देखने को मिलेंगे उनको आइडेंटिफाई करना, प्लस स्टेट्स के बीच में कोऑर्डिनेशन को बनाना, ठीक है, और कंपनीज को एक फास्टर अप्रूवल देना ताकि वो जो कंपनीज हो पीएलआई स्कीम के अंदर तुरंत आ पाएँ, ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पर क्विक इन्वेस्टमेंट के ऊपर फोकस करना। तो आप कह सकते हो पीएलआई स्कीम को और बेहतर बनाने के लिए ये ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज को बनाया गया था जून 2020 में।
अब ये जो ग्रुप ऑफ सेक्रेटरी है, इस ग्रुप के अंदर कौन-कौन होता है, तो इस ग्रुप को चेयर किया जाता है कैबिनेट सेक्रेटरी के थ्रू, और साथ ही साथ यहाँ पर इस ग्रुप के अंदर एक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं नीति आयोग के, देन उसके बाद सेक्रेटरीज होते हैं department for promotion of industry and internal trade के, then department of commerce, department of revenue, department of economic affairs and the secretary of the concern ministry as it members. मतलब कि ये सारे लोग इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर मेंबर्स रहते हैं। तो अभी यहाँ पर इस ग्रुप का मेजर काम क्या है, इस ग्रुप को काम ये दिया गया था कि पीएलआई स्कीम को काफ़ी अच्छा कर दे, उसे सुधार दे, इसमें जो भी प्रॉब्लम्स है उनको अच्छे से आइडेंटिफाई करे और उन प्रॉब्लम्स को टैकल किया जाए। तो अभी यहाँ पर इसी के ऊपर काम कर रहे हैं, इसी वजह से पीएलआई स्कीम चर्चा में आ चुका है, क्योंकि पीएलआई स्कीम में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स को हमें ठीक करना है और उसी को लेकर ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब पहले मैं आप लोगों को कुछ बेसिक बता देता हूँ कि आखिरकार ये पीएलआई स्कीम होती क्या है, क्योंकि अगर बेसिक क्लियर नहीं होगा तो आगे यहाँ पर कुछ ज़्यादा समझ में आएगा नहीं। तो बेसिक में हम समझेंगे पीएलआई मतलब प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। नाम से ही पता चल रहा है कि प्रोडक्शन के लिए इंसेंटिव्स को दिया जाता है। बिल्कुल सही समझ रहे हो, एक कंपनी है वो प्रोडक्शन कर रही है, अब उसके अंदर हमें अगर प्रोडक्शन को बढ़ाना है, अपने देश का प्रोडक्शन बढ़ाना है, तो उन कंपनीज को हम एक सपोर्ट दे सकते हैं। कैसे कि भाई आप इतना प्रोडक्शन करोगे आपको ये इंसेंटिव मिलेगा, तो वो कंपनी प्रोडक्शन के मामले में आएगी। प्लस कुछ कंपनीज जो कि इस प्रकार से प्रोडक्शन नहीं कर रही थी वो भी यहाँ पर इस फील्ड के अंदर उतरेंगी, वो भी यहाँ पर प्रोडक्शन को बढ़ाएंगी। प्रोडक्शन बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं इकॉनमी आपको देखने को मिलेगी ग्रो होती हुई हमारे कंट्री की। बट यहाँ पे बात करें पीएलआई स्कीम की, तो पीएलआई स्कीम को स्टार्ट किया गया था ताकि हम लोग अपने कंट्री की डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ा सकें, क्योंकि हमारे कंट्री के अंदर इतनी मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही है। तो उस मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए क्या किया गया, पीएलआई स्कीम को लाया गया। क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, सिंपल सी बात है, जो भी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, प्रोडक्शन कर रहा है, उसको इंसेंटिव मिलेंगे, कुछ एक्स्ट्रा इंसेंटिव्स दिए जाएंगे, तो क्या होगा, वो अपने प्रोडक्शन को बढ़ा देगा। उसके साथ साथ हम लोग आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे बहुत सारी सामान इंपोर्ट भी करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है हम लोग अलग-अलग कंट्रीज़ के ऊपर, काफ़ी सारी चीज़ें इंपोर्ट की जाती हैं। तो ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, क्योंकि क्या होगा, जब अपने कंट्री के अंदर मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी, प्रोडक्शन हो रहा है, तो इससे यहाँ पर क्या होगा, हम लोग चीज़ों को इंपोर्ट करना बंद करेंगे। इनफैक्ट इसका उल्टा हो जाएगा, हम लोग एक्सपोर्ट करना चालू करेंगे काफ़ी सारे सामान को अपने कंट्री की नीड को पूरी करने के बाद में, वहाँ पर भी हम लोगों को काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। तो ये दो फायदे हो गए। तीसरा फायदा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ऑब्वियस ही बात है, अब प्रोडक्शन करने के लिए क्या होगा, लोगों की यहाँ पर जरूरत पड़ेगी, और प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए जब इस स्कीम को ले आएंगे, लोग प्रोडक्शन को बढ़ावा देंगे, तो इसमें और ज़्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट होगी। तो मतलब कि यहाँ पर रोजगार भी जनरेट होता हुआ नजर आता है। यहाँ पर ये इस स्कीम को इस पर्पज से लाया गया। और फिर उसके बाद सरकार ने यहाँ पर 1.97 लाख करोड़ रुपए इस स्कीम के अंदर डाल दिए कि भाई यहाँ पर अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर ये स्कीम लाई जाएंगी। ऐसा नहीं है सिर्फ एक सेक्टर के लिए, बहुत सारे सेक्टर के लिए पीएलआई स्कीम को लाया जाता है। ठीक है, तो इतने पैसे यहाँ पर लगा दिए कि भाई हम लोग अलग-अलग सेक्टर में ये थोड़ा-थोड़ा पैसा डाल देंगे और हम लोग इन इन कंपनीज को, जैसे मान लो कोई कंपनी, मतलब कोई एक पर्टिकुलर चीज़ की, मान लो कोई इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। अब इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग की फील्ड में बहुत सारी कंपनी है जो कि इलेक्ट्रिकल सामान को बनाती हैं, है ना।
तो क्या होगा, उनके लिए अलग रख दिया जाएगा कुछ अमाउंट कि भाई आप इंसेंटिव इतना ले सकते हो अगर आप लोग इतना प्रोडक्शन करोगे। अलग अलग कैटेगरीज के लिए अलग अलग अमाउंट यहाँ पर रख दिया जाता है पीएलआई स्कीम के अंदर में। क्लियर हुआ? प्लस इतना पैसा तो रखा गया था इस स्कीम के अंडर में, उसके साथ साथ यहाँ पर अभी एडिशनल 19,500 करोड़ रुपए भी यहाँ पर इस पीएलआई स्कीम के अंदर डाल दिए गए हैं, जहाँ पर हम लोग सोलर फोटोवोल्टिक सेल्स की तरफ काम करने वाले हैं। मतलब कि सोलर पैनल्स वगैरह के ऊपर भी यहाँ पर ये आप कह सकते हो पैसा अनाउंस किया गया है। जो भी सोलर पैनल्स बना रहे होंगे, उनके मैन्युफैक्चरिंग कर रहे होंगे, उनको यहाँ पर ये फ़ायदा मिलेगा। अगर आप वो लोग यहाँ पर अगर चाहते होंगे इस स्कीम के अंदर में आना, तो यहाँ पर वो लोग आ सकते हैं और इसका फ़ायदा ले सकते हैं और उसके हिसाब से उस उनको प्रोडक्शन भी करना होगा। अब ये जो सोलर फोटोवोल्टिक के लिए जो भी यहाँ पर पैसा लाया गया था वो बजट 2022-23 के अंदर अनाउंस किया गया था। क्लियर हुआ? उसके बाद पीएलआई स्कीम के अंदर हम लोग अगर देखें, मार्च 2020 में हमने इस स्कीम के अंदर लगभग तीन इंडस्ट्रीज को बेहतरीन तरीके से टारगेट किया था। पहली मोबाइल और एलाइड कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, ठीक है, इनको हम लोग पीएलआई स्कीम के अंदर लेकर आए थे कि भाई आप प्रोडक्शन करो, आपको इसके बदले में इंसेंटिव मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग हो गया और थर्ड नंबर पर हमारे मेडिकल डिवाइसेस हो गया। तो इनके लिए यहाँ पर ये पीएलआई स्कीम को मार्च 2020 में लाया गया था। आगे बढ़ते हैं। अब ये जो इंसेंटिव वगैरह ये काम कैसे करता है, तो ये एक प्रकार का मतलब सब्सिडी है जो भी यहाँ पर इन सेक्टर्स को अलग अलग वेरियस सेक्टर्स को दिया जा रहा है। ये एक डायरेक्ट पेमेंट है जो कि यहाँ पर बजट से निकाल के दी जा रही है, जो हमारे कंट्री के अंदर बन रहा है उसके बदले में यहाँ पर कुछ हम लोग इंसेंटिव वगैरह दे रहे हैं ताकि अपने कंट्री के अंदर प्रोडक्शन को बढ़ावा दे सकें। ये अमाउंट अलग अलग सेक्टर के लिए वैरी करता है, मतलब कि जैसे अभी हमने डिस्कस किया, जैसे मोबाइल सेक्टर के लिए, इलेक्ट्रिकल सेक्टर के लिए, मेडिकल डिवाइसेस सेक्टर के लिए इस पीएलआई स्कीम के अंदर से काफ़ी सारा अमाउंट अनाउंस किया गया। तो ऐसा नहीं है कि सभी के लिए एक ही अमाउंट रखा गया हो, इसके लिए कुछ अलग अमाउंट रख दिया गया। इसके लिए यहाँ पे बोल दिया गया चलो हम आपको लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए का अनाउंस करते हैं, यहाँ पर एक हज़ार करोड़ रुपए का अनाउंसमेंट करते हैं। तो यहाँ पर हर एक सेक्टर के लिए जो अमाउंट है वो वैरी करता है। क्लियर हुआ? ये आपको ध्यान रखना है। बाकी आपको पता होगा रिसेंटली भी काफ़ी सारे सेक्टर्स के लिए पीएलआई स्कीम को लाया गया है, जैसे कि ऑटो सेक्टर्स है ना, जो भी हमारा ऑटोमोबाइल सेक्टर है वहाँ पर इंसेंटिव्स देने के बारे में चर्चा की गई है। उसके बाद ड्रोन सेक्टर के लिए पीएलआई स्कीम को लाया गया, ड्रोन बनाए जाएंगे हमारे कंट्री के अंदर, उसके लिए 120 करोड़ रुपए अनाउंस कर दिए गए थे कि आने वाले तीन साल तक ये पैसा लगाया जाएगा। उसके बाद हमने यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग है, मैंने आपको इसके बारे में बताया, इसके लिए यहाँ पर पीएलआई स्कीम को लाया गया। उसके साथ साथ जो टेलीकॉम सेक्टर है यहाँ पर भी पीएलआई स्कीम को अनाउंस किया गया था। तो ये सारे रिसेंटली इंसिडेंट बता रहा हूँ, ये सब हम लोग अपने द हिंदू के वीडियो में कवर कर चुके हैं, तो वहीं से यहाँ पर ये सारे आर्टिकल्स, ये पिक्चर्स यहाँ पर कलेक्ट करी गई हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे पीएलआई स्कीम होती क्या है। अब जो इंसेंटिव्स होते हैं इस स्कीम के अंदर में वो कैसे कैलकुलेट किए जाते हैं। देखो जो इंसेंटिव्स हैं ये कैलकुलेट किए जाते हैं इंक्रीमेंटल सेल्स के ऊपर, कि मान लो यहाँ पर एक कंपनी है जो कि सेल कर रही है, अब उसकी सेल बढ़ रही है, ठीक है, तो उसके बेसिस पर यहाँ पर क्या होगा, वो पीएलआई स्कीम के अंदर कवरेज मिलेगा। ये जो रेंज है ये बेसिकली लो से लेकर हाई तक होती है, मतलब कि आप कह सकते हो सेल जैसे जैसे बढ़ रही है तो यहाँ पर आप देख पाओगे पीएलआई स्कीम के अंदर आपको वन परसेंट से लेकर हाईएस्ट 20% तक यहाँ पर कवरेज मिल जाता है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो आप लोग को इसके बारे में ध्यान रखना है। फिर उसके बाद ये जो पीएलआई स्कीम है इसके अंदर बहुत सारे सेक्टर्स देखने को मिलेंगे जिसके लिए पैसा अनाउंस किया गया, जैसे कि advance chemistry cell batteries, textile products, drone industry हो गया। तो इन सभी के लिए अब यहाँ पर क्या होता है, जो इंसेंटिव है इन सबको दिया जाता है इनकी सेल्स के ऊपर, इन्होंने कितना सेल्स किया है, ज़्यादा बिक्री हुई है ज़्यादा इंसेंटिव मिलेगा, कम बिक्री हुई है कम इंसेंटिव मिलेगा। इनके परफॉर्मेंस के ऊपर, परफॉर्मेंस ज़्यादा बेहतर रही है तो ज़्यादा इंसेंटिव मिलेगा, परफॉर्मेंस कम रही है तो यहाँ पर कम इंसेंटिव मिलेगा। तो यहाँ पर इनके परफॉर्मेंस और सेल्स के बेसिस पर यहाँ पर क्या मिलता है, इंसेंटिव्स मिलता है इस पीएलआई स्कीम के अंदर में। I hope आप लोग यहाँ पर इसको भी क्लियर कर लिए होंगे। Then अब बात करते हैं पीएलआई स्कीम के अंदर में और भी सारी चीज़ों की, जैसे कि जो सेक्टर्स हैं, ठीक है, जिसके लिए यहाँ पर पीएलआई स्कीम को अनाउंस किया गया है। तो जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पर पीएलआई स्कीम अभी अनाउंस कर चुकी है लगभग 14 सेक्टर्स के लिए, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रख सकते हो 14 सेक्टर्स के अंदर हमारी पीएलआई स्कीम काम कर रही है। वो 14 सेक्टर्स कौन-कौन से हैं, तो वो है automobile, auto components, electronics, IT hardware, telecom, pharmaceutical, solar modules, metals, mining, textiles and apparel, white goods, drones and advanced chemistry cell batteries. तो ये सारे यहाँ पर सेक्टर्स हैं जिसके लिए हम लोग पीएलआई स्कीम को ऑलरेडी ला चुके हैं। इनको मतलब इनके प्रोडक्शन के अंदर बढ़ावा देने के लिए और इन कंपनीज को आगे ले जाने के लिए, इनकी डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए ये स्कीम ऑलरेडी यहाँ पर वर्क कर रही है। अब मैं एट द लास्ट एक और चीज़ आप लोगों को बता दूं, जो ये पीएलआई स्कीम होती है इसका मेजर मकसद क्या है, इसका एम क्या है। देखो, इसका एम यह है कि सरकार इस स्कीम को इसलिए लाती है ताकि हमारे कंट्री का जो डिपेंडेंस है दूसरे कंट्री के ऊपर वो कम हो जाए। मतलब जैसे आज के टाइम पर भारत बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है चाइना के ऊपर और दूसरे कंट्रीज़ के ऊपर, वहाँ से हम लोग काफ़ी सारे सामान को परचेज कर रहे हैं, तो वो डिपेंडेंसी कम हो जाए, ये हमारा मेजर मकसद है इसके अंदर। साथ ही साथ यहाँ पर ये सपोर्ट करता है लेबर इंटेंसिव सेक्टर्स को, ठीक है, जहाँ पर लेबर काम कर रही है, ऐसे सेक्टर जहाँ पर लेबर काम कर रही है उन, उन सारे सेक्टर्स को सपोर्ट करता है ताकि क्या करा जा सके, भारत में एम्प्लॉयमेंट रेशियो को बढ़ा जा सके, ठीक है। अब जहाँ पे लेबर वगैरह का काम हो रहा है, देखो एक जगह ऐसी हो रही है जहाँ पर मशीन्स का काम हो रहा है, वहाँ पर लोगों की ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ पर क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा रहेगा नहीं। लेकिन एक ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ पर लेबर की आवश्यकता पड़ रही है, तो वहाँ पर यहाँ क्या होता है, पीएलआई स्कीम से ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। इससे क्या होगा, और लोगों की रिक्वायरमेंट होगी तो और लोग आएंगे काम करने के लिए और इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, ये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर ये जो स्कीम है ये काम करती है इंपोर्ट बिल्स को रिड्यूस करने के लिए। ऑब्वियस ही बात है, ये हम पहले वाले पॉइंट से इसको रिलेट कर सकते हैं, मतलब कि हम अभी दूसरे कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंट हैं, वहाँ से सामान को खरीद रहे हैं। अब जब पीएलआई स्कीम अपने कंट्री के अंदर ग्रो हो जाएगी, हम लोग डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ा रहे हैं, तो इससे क्या होगा, बाहर से सामान खरीदना बंद करेंगे। अब बाहर से सामान खरीदना बंद करेंगे तो हमारा इंपोर्ट बिल भी तो कम होगा, क्योंकि पहले अगर हम लोग सामान खरीद रहे थे तो पैसा भी तो दे रहे थे बाहर दूसरे कंट्रीज़ को, तो वो पैसा जो हमारा बिल बन रहा था वो अब यहाँ पर कम होता हुआ चले जाएगा और हमारा डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ता हुआ चले जाएगा। तो ये इसका मेजर मकसद है। साथ ही साथ बताया गया जो ये प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम की ये योजना है, ये क्या करती है, ये हमारे कंट्री की कंपनीज के लिए तो वर्क कर ही रही है, साथ ही साथ यहाँ पर ये फॉरेन कंपनीज को भी इन्वाइट करती है कि वो हमारे देश में आएँ, अपनी सेटअप्स को लगाएं और हमारे डोमेस्टिक एंटरप्राइज को और ज़्यादा बढ़ावा दें, प्रोडक्शन यूनिट्स को और ज़्यादा एक्सपैंड करें। ठीक है, तो क्लियर हुआ पीएलआई स्कीम का मेजर मकसद क्या है। तो ज़िंदगी भर याद रखोगे पीएलआई स्कीम क्या है अब, है ना। अब बात करते हैं हम लोग पीएलआई स्कीम को लेकर क्या प्लानिंग के बारे में चर्चा की जा रही है। प्लानिंग क्या होगी, तो यहाँ पे बताया गया, कोशिश करेंगे हम लोग यहाँ पर एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस को बनाने के लिए। यहाँ पर क्या करने वाले, एक डेटाबेस को बनाया जाएगा जो कि पीएलआई स्कीम के प्रोग्रेस को देखेगा, मॉनिटर करेगा कि आखिरकार ये स्कीम कैसे काम कर रही है, अलग-अलग सेक्टर्स में अच्छी तरीके से काम कर रही है या नहीं कर रही है। तो इसको देखते हुए एक डेटाबेस प्रिपेयर किया जाएगा। ये डेटाबेस क्या करेगा, वैल्यू एडिशन, मतलब ये जो हमारी कंपनीज हैं उन्होंने कितना वैल्यू एडिशन किया है वो कैप्चर किया जाएगा, कितना कंपनीज ने एक्सपोर्ट किया है वो कैप्चर किया जाएगा, ठीक है, ये सब देखना जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर एक डैशबोर्ड तैयार किया जाएगा जहाँ पर हम लोग देख पाएंगे क्या-क्या परेशानी आ रही है स्टेट लेवल पे, ठीक है, उसको भी क्रिएट किया जाएगा। तो मतलब पूरी प्लानिंग कर रहे हैं हम लोग कि भाई इन पीएलआई स्कीम को मॉनिटर कर सके कैस की कैसे ये वर्क कर रही है अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर। अब क्यों आवश्यकता पड़ गई मॉनिटर करने की, क्योंकि पीएलआई स्कीम के अंदर काफ़ी सारी आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं, चैलेंजेस देखने को मिल रहे हैं। वो चैलेंजेस क्या-क्या हैं, पहला पॉइंट, यहाँ पर कोई भी कॉमन सेट ऑफ पैरामीटर नहीं देखने को मिलेगा जिससे हम लोग पता लगा सके आखिरकार कंपनी ने क्या ग्रोथ पाई है। कंपनी पीएलआई स्कीम के अंदर वर्क कर रही थी, अब कंपनी के अंदर क्या वैल्यू एडिशन हुआ है नहीं हुआ है, उसको लेकर हमारे पास कोई भी चीज़ें प्रॉपरली पता नहीं चलती हैं। तो इसी वजह से हम लोग को मॉनिटर करने की आवश्यकता है। तो ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई। तो क्या होगा, इसके लिए हमें एक डेटाबेस बनाने की आवश्यकता है जो कि आज के टाइम पर इस पीएलआई स्कीम के अंदर कोई भी सेंट्रल डेटाबेस है ही नहीं जहां पर सारा का सारा डेटा रखा हुआ हो। तो इसी वजह से हम लोग यहाँ पर चीज़ों को बदल रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं कि हम लोग एक डेटाबेस वगैरह बनाएं। उसके साथ साथ बताया गया जो डिपार्टमेंट्स हैं, मिनिस्ट्रीज़ हैं, जो कि यहाँ पर बातचीत करती हैं कंपनीज के साथ में, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, इनके साथ भी काफ़ी सारे इशूज़ आपको देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर जो टारगेट है कंपनीज़ के लिए, ताकि जो कंपनीज़ हैं, क्योंकि देखो कंपनीज़ के लिए कुछ टारगेट होता है, अगर वो टारगेट कंपनी पूरा कर लेती है तो वो क्वालिफाई कर जाती है इस स्कीम के लिए। अब वो टारगेट कुछ ऐसे हैं जो कि कंपनीज क्वालिफाई नहीं कर पा रही हैं, क्योंकि कंपनी के साथ बातचीत सही से नहीं हो पा रही है डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्रीज की, तो कंपनी पीएलआई स्कीम के अंदर आ नहीं पा रही है। आप देख पाओगे तो क्वाली मतलब इस इंसेंटिव स्कीम के अंदर आने के लिए भी कंपनीज को काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं जो कि नहीं होना चाहिए था। ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इसको सुधारा जाए। उसके साथ साथ क्या बताया गया, देखो जो भी दुनिया भर की कंपनीज हैं, ठीक है, दुनिया भर की कंपनीज अलग छोड़ो, हमारी जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं वो बेसिकली ज़्यादातर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रिलाई किस पे, विश्वास कर रही है एक या दो सप्लाई चेन के ऊपर। हमारे पास ज़्यादा सप्लाई चेन भी नहीं है, ठीक है, हालांकि दुनिया भर की जो कंपनीज है उनके पास सप्लाई चेन बेहतर है, हमारे पास सप्लाई चेन ही बेहतर नहीं है, तो एक इशू यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाता है। क्लियर हुआ? तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही हैं। उसके बाद ये मतलब ये ऐसा क्यों इशू दिख रहा है, क्योंकि केवल तीन से चार कंपनीज हैं जो कि मैनेज कर पाती हैं, अपना जो सेल्स वगैरह है वो बढ़ा पाती हैं और वो क्वालिफाई कर पाती हैं पीएलआई स्कीम के अंदर कवर होने के लिए, ठीक है। तब यहाँ पर स्कीम के अंदर तभी आएंगे जब अपना टारगेट पूरा करेंगे, जब अपनी सेल्स को बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे दो चार कंपनी काम कर पाती हैं और बाकी सारी कंपनीज क्यों नहीं कर पाती हैं, क्योंकि उन कंपनीज का सप्लाई चेन ज़्यादा स्ट्रॉन्गर नहीं है। तो यहाँ पर भी हम लोग को थोड़ा सा काम करने की आवश्यकता पड़ जाती है।
क्लियर हुआ? तो ये पीएलआई स्कीम की प्रॉब्लम्स हो गई, बाकी क्या प्लानिंग कर रहे हैं और क्या सुधार करने की आवश्यकता है वो यहाँ पे बताया गया। एम्पावर्ड ग्रुप्स क्या है हमने वो डिस्कस किया और पीएलआई स्कीम क्या है इसको भी हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से जान लिया। चलो आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर, लेकिन उससे पहले अभी तक आप लोगों ने वीडियो के ऊपर जो लाइक का बटन है उसको नहीं दबाया तो फटाफट उसको दबा देना। हमारा टारगेट है आज का 2000 प्लस लाइक्स का, जैसा हमेशा रहता है। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। आज का आपने थंबनेल देखा होगा, वो इसी आर्टिकल पर है। एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है GS paper three defence security के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे बात की गई है enhanced Pinaka MK one rocket system के बारे में। पिनाका के बारे में यूपीएससी भी पहले क्वेश्चन पूछ चुका है और अभी रिसेंटली जो सीडीएस का एग्जाम हुआ था वहाँ पर भी पूछा गया था। मैंने आप लोगों को बताया था कल जब मैंने क्वेश्चंस डिस्कस किए थे उसी के अंदर। तो क्या है हम लोग समझते हैं इस आर्टिकल को पीआईबी, Indian Express, एनडीटीवी, हमारे देश भर के जितने भी न्यूज़पेपर्स हैं वो ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। दैट इज वाई आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुका है। अब मैं सबसे ऑथेंटिक सोर्स लेकर आया हूँ क्योंकि यहाँ पर सरकार अपना डेटा डायरेक्टली पब्लिश करती है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने पीआईबी में मेंशन किया Pinaka MK one enhanced rocket system and Pinaka area denial munition rocket system, इन दोनों को सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया गया है डीआरडीओ और इंडियन आर्मी के थ्रू। तो इसको लेकर आर्टिकल कवर हुआ हुआ है। हम समझेंगे कि आखिरकार ये एनहेंस्ड रॉकेट सिस्टम है क्या, पिनाका सिस्टम क्या है, कैसे वर्क करता है, इसका इतिहास क्या है, वो भी हम लोग यहाँ पर समझेंगे। आप देख पाओगे ये जो रॉकेट सिस्टम है इसके अंदर यहाँ पर मल्टी तरीके से आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे रॉकेट्स एक बार में निकलते हुए आप लोग को नजर आएंगे, वो मैं आप लोगों को कुछ स्ट्रक्चर आगे बताऊंगा। मुद्दा क्या है, इशू यहाँ पर यह है कि देखो ये जो रॉकेट सिस्टम है इसको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में जान सकते हो ईपीआरएस के नाम से। ईपीआरएस की फुल फॉर्म है enhanced Pinaka MK one rocket system. अब इस रॉकेट को सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया गया है। कहाँ से टेस्ट किया गया? राजस्थान के पोखरान रेंज से। डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं कहाँ कहाँ से टेस्ट हुआ है, तो राजस्थान के पोखरान रेंज से इसको टेस्ट किया गया। बाकी इसके साथ साथ एरियल डेनियल म्यूनिशन को भी यहाँ पर इसके भी सक्सेसफुली टेस्ट हो चुका है। अब बताया गया जो ये टेस्ट है ये कहीं ना कहीं हमारी परफॉर्मेंस को और ज़्यादा बढ़ाने वाला है, ठीक है। जो भी हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं पिनाका रॉकेट सिस्टम के अंदर, उन चीज़ों की परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़ने वाली है। पिनाका रॉकेट सिस्टम आपको पिक्चर में दिख रहा होगा नीचे कुछ इस प्रकार से ये नज़र आता है। एक बार मैं आप लोगों को ये फिर से पिक्चर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख पाओगे एक साथ काफ़ी सारे रॉकेट्स, लगभग बारह बारह रॉकेट्स एक साथ यहाँ पर शॉट डाउन किए जा सकते हैं, क्योंकि एक ट्रक के ऊपर आप देख पाओगे छह रॉकेट इधर हैं, छह रॉकेट इधर हैं, उसी प्रकार से छह रॉकेट इधर हैं, छह रॉकेट इधर है, तो बारह रॉकेट्स एक बार में यहाँ पर शॉट डाउन किए जा सकते हैं। और अगर हमारे पास दो ट्रक हो साथ में तो चौबीस रॉकेट भी हम लोग छोड़ सकते हैं। तो मैंने आपको जैसे बताया पीआईबी के साथ साथ Indian Express के अंदर भी इस आर्टिकल को कवर किया गया है। तो ईपीआरएस के बारे में हमने जाना, अब बात करते हैं डिटेल में। अभी हमने सिर्फ और सिर्फ इसका नाम जाना और इसकी फुल फॉर्म जानी है। अभी जो ईपीआरएस है ये बेसिकली एक अपग्रेडेड वर्जन है हमारे पिनाका वेरिएंट का। तो ऐसा नहीं है कि पिनाका हमारे पास कोई नया वेरिएंट है, पिनाका हमारे पास और भी बहुत सारे वेरिएंट्स हैं, तो इसी का एक नया वेरिएंट बना दिया गया ईपीआरएस, जिसकी अभी टेस्टिंग राजस्थान के पोखरान रेंज से की गई है।
अब ये जो पिनाका वाले वेरिएंट है, ये हमारी इंडियन आर्मी यूज़ कर रही है लगभग पिछले दस सालों से, तो बहुत पुराना वेरिएंट है। प्लस इसको डिज़ाइन और डेवलप किसके थ्रू किया गया? इसको डिज़ाइन और डेवलप किया है पुणे बेस्ड डीआरडीओ ने। डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation की लेबोरेटरीज हो गई। प्लस यहाँ पर मतलब आप कह सकते हो डीआरडीओ की अलग अलग लेबोरेटरीज हैं, तो उसमें से डीआरडीओ की यहाँ पर दो लेबोरेटरीज का एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिलेगा। जैसे कि एक लेबोरेटरी है armament research and development establishment, दूसरी लेबोरेटरी का नाम है high energy material research laboratory. Clear हुआ? तो इन दोनों ने मिलकर इसको डेवलप किया है। प्लस यहाँ पर ये जो अपग्रेड वर्जन है इसके अंदर काफ़ी सारी एडवांस टेक्नोलॉजीज आपको देखने को मिल जाएंगी, जिससे इस मिसाइल सिस्टम की रेंज बढ़ जाती है और बैटल फील्ड में यहाँ पर आप कह सकते हो इसकी रिक्वायरमेंट भी बढ़ जाएगी। ऑब्वियसली बात है, ज़्यादा रेंज का रॉकेट हमारे लिए बेहतर रहने वाला है। अब बात करते हैं इसका जो मार्क वन वाला रेंज है, मतलब कि इस रॉकेट का जो मार्क वन वाला रॉकेट है पिनाका मार्क वन, इसकी रेंज 38 किलोमीटर की है और इसका जो एनहेंस्ड वर्जन है मार्क वन का, जो कि यहाँ पर टेस्ट किया गया लास्ट, वो 45 किलोमीटर का इसके रेंज देखने को मिल जाएगा। और जो ये न्यू पिनाका रॉकेट आपको देखने को मिल रहा है, ये यहाँ पर और भी तेज़ी से ग्रो हो रहा है, इसकी रेंज लगातार इंक्रीज हो रहा है। खास बात यह है कि हम लोग इसको इंडिजीनियसली, मतलब हम लोग कंट्री के अंदर ही यहाँ पर खुद इसको डेवलप कर रहे हैं। अब मैं आपको पिनाका के बारे में कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपको प्रीलिम्स में कवर करने के लिए। पिनाका है क्या आखिर? तो पिनाका यहाँ पर ये आप देख पा रहे हो धनुष है। ये जो धनुष है ये राम जी के थ्रू तोड़ा गया था, आपको पता होगा। तोड़ने के बाद यहाँ पर सीता माता से राम जी ने विवाह किया था। तो ये जो यहाँ पर धनुष है, लॉर्ड शिव जी का धनुष है, तो इसी धनुष का नाम पिनाका था, ठीक है। तो I hope आप लोग यहाँ पर इसको याद रखोगे। तो Rama breaking the bow to win Sita as wife आपको याद होगा। तो वो जो बो था वो बेसिकली पिनाका था। आगे बात करते हैं, अभी जो पिनाका के अलग अलग वेरिएंट्स हैं, इसका इतिहास क्या रहा है वो भी जान लेते हैं। देखो जो ये डेवलपमेंट है Pinaka multi barrel rocket system का, मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम का मतलब क्या होता है, तो सर आप यहाँ पर देख पाओगे एक साथ काफ़ी सारे रॉकेट्स यहाँ पे लॉन्च हो जाते हैं। तो ये हमारा पूरा का पूरा मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है, जैसा आप लोग यहाँ पर इस वीडियो के अंदर देख पा रहे होंगे। क्लियर हुआ? चलो आगे चलते हैं। अब बात करते हैं ये जो multi barrel rocket launcher system है, ये बेसिकली रशिया की तरह, मतलब कि पहले पिनाका से पहले अगर हम लोग बात करें, रशिया के पास में इनका एक ग्रैड सिस्टम है, तो इसी ग्रैड सिस्टम की तरह हम लोगों ने इस पिनाका वाले को डेवलप कर रखा है। ग्रैड सिस्टम कैसा दिखता है, तो रशिया का ग्रैड सिस्टम भी ऐसा है जिसमें से काफ़ी सारे रॉकेट्स निकल सकते हैं, ठीक है। ये रशियन ग्रैड है। तो इसी प्रकार से इंडियन पिनाका भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ये रशिया वाला हो गया, ये हमारे इंडिया का पिनाका सिस्टम हो गया। क्लियर हुआ है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलो अब बात करते हैं पिनाका रॉकेट का सबसे पहले टेस्ट वगैरह कब हुआ था। देखो, जो सक्सेसफुल टेस्ट हुआ था पिनाका मार्क वन का, वो हुआ था 1990 में, 1990 में यहाँ पर मतलब टेस्टिंग वगैरह की गई और उसके बाद इसको हमने सबसे पहली बार जो इस्तेमाल किया था किसी युद्ध में, तो वो था कारगिल का युद्ध। कारगिल का युद्ध 1999 की ये बात है, वहाँ पर उस समय उस बैटल फील्ड में इस रॉकेट का सबसे पहली बार यूज़ किया गया था, तो इसको भी ज़रूर ध्यान रख सकते हो। आगे बात करते हैं पिनाका के आपको अलग-अलग वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। जैसे डीआरडीओ ने यहाँ पर डेवलप किया है सक्सेसफुली टेस्ट एम के टू, एम के टू देखने को मिलेगा। और भी कुछ अलग-अलग वेरिएंट्स हैं, किसी का रेंज 60 किलोमीटर का है, किसी का रेंज 75 किलोमीटर का है, तो अलग-अलग वेरिएंट्स है, ज़्यादा कुछ खास बात यहाँ पर जानने के लिए नहीं है। जो 2020 के अंदर एक और इन्हेंस्ड वर्जन बनाया गया था पिनाका मार्क एम के वन वाला, इसकी भी टेस्टिंग वगैरह हो गई थी ओडिशा के चांदीपुर से, जो कि मैंने अभी आप लोग को थोड़ी देर पहले पढ़ा दिया है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा कुछ भी ऐसी खास बात नहीं है। बट अब खास यह है कि यूपीएससी ने 2018 में एक क्वेश्चन पूछा था। इस क्वेश्चन का बहुत सिंपल सा जवाब है, आप लोग डेफिनेटली इसका दे पाओगे जवाब, क्योंकि हमने इसको काफ़ी बार पढ़ रखा है। क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज थाड? थाड मतलब terminal high altitude area defence. ये जो थाड है ये कभी-कभी हम लोगों को न्यूज़ में देखने को मिल जाता है, तो आपको बताना यह है कि ये है क्या। क्या ये एक इजरायली रडार सिस्टम है? ऑप्शन बी, क्या ये एक इंडिया के थ्रू खुद का बनाया हुआ एंटी मिसाइल प्रोग्राम है? या फिर ऑप्शन सी, ये एक अमेरिकन एंटी मिसाइल सिस्टम है? या फिर ऑप्शन डी, ये एक डिफेंस कोलेब्रेशन है between Japan and South Korea. तो इसका करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा वो है सी। तो आंसर सी क्या है, वो है थाड। थाड मतलब कि जो है वो अमेरिका का एंटी मिसाइल सिस्टम है, एक अमेरिकन एंटी मिसाइल सिस्टम है जिसको बनाया गया था ताकि जो मिसाइल्स वगैरह हैं उसको टैकल करा जा सके, मिसाइल्स को यहाँ पर एक तरीके से कंट्री में हिट ना होने दिया जा सके, मिसाइल्स को उड़ा देता है। तो आप लोग कह सकते हो इस प्रकार से सिस्टम बना हुआ है थाड। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे बात की गई है हमारे chief justice of India N V Ramana साहब के थ्रू एक स्टेटमेंट दिया गया, वो स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आ चुका है। इनफैक्ट इसके ऊपर भी बहुत सारे आर्टिकल्स कवर हो चुके हैं। बात की गई है इनके थ्रू कि जजेस अपॉइंटेड जजेस इज रॉन्ग, क्योंकि आपको पता होगा आज के टाइम पर हमारे जुडिशियल सिस्टम में जज का अपॉइंटमेंट कैसे होता है। जज का अपॉइंटमेंट होता है कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से। अब कॉलेजियम सिस्टम में अलग से 5 जज बैठे हुए हैं, वो 5 जज बैठकर दूसरे जज को चुन रहे हैं। तो यही यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला कि जज खुद यहाँ पर दूसरे जज को जो अपॉइंट कर रहा है, ये आइडिया सरासर गलत है। इसको डिस्कस करते हैं आखिरकार क्या है। आप सोर्स देख पाओगे द हिंदू के अंदर इसको काफ़ी डिटेल से कवर किया गया है। तो यहाँ पर क्या इनके थ्रू बोला गया वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, तो ज़्यादा बार-बार इसको कवर करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ हमारे यहाँ का कॉलेजियम सिस्टम क्या है और कैसे वर्क करता है। देखो, ये जो कॉलेजियम ऑफ जज है ये इंडियन सुप्रीम कोर्ट का इन्वेंशन है, मतलब कि भारत के सुप्रीम कोर्ट ने इस सिस्टम को बनाया था।
होता क्या है इसके अंदर, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर जजेस को अपॉइंट किया जाता है, है ना, और यहाँ पर एक इंस्टीट्यूशन के अंदर में, और वो जजेस क्या होते हैं, वो दूसरे जजेस को अपॉइंट करते हैं। आगे बात करेंगे इसके बारे में। देखो ये जो हमारा कॉलेजियम सिस्टम है ये एक बार में नहीं बना, ये धीरे धीरे बना है। इसका इतिहास कैसा रहा है, पहला फर्स्ट जज केस होता है। फर्स्ट जज केस के अंदर मतलब आप कह सकते हो उस समय पर एक ही व्यक्ति हुआ करता था जो कि हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करते थे, जो कि अलग-अलग जजेस को अपॉइंट करते थे। लेकिन इसके अंदर बाकी सारे जजेस को भी बढ़ाया गया और इस पूरे सिस्टम को कॉलेजियम सिस्टम बनाया गया। लेकिन शुरुआत होती है फर्स्ट जज केस से। फर्स्ट जज केस होता है 1981 में। यहाँ पर क्या होता है, आप कह सकते हो कि जो आइडिया था, मतलब कि पहले सारा मुद्दा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास हुआ करता था। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अपने हिसाब से यहाँ पर अपॉइंट करते थे किसी भी जज को, लेकिन यहाँ पर लोग खुश नहीं हुए। फिर ये मुद्दा आता है आगे 1981 से 1993 के अंदर सेकंड जज केस बनता है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं सेकंड जज केस के अंदर प्रॉपरली कॉलेजियम सिस्टम इंट्रोड्यूस हो जाता है। अब होता क्या है, लोगों का कहना यह है कि अकेले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दूसरे जजेस को अपॉइंट कर रहे हैं, ये बात बिल्कुल सही नहीं है, है ना। तो इसमें क्या होना चाहिए कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ और भी लोग होने चाहिए जो कि आपस में डिस्कशन करें, कंसल्टेशन करें और उसके बाद किसी दूसरे पर्टिकुलर जज को अपॉइंट करें। तो इसी चीज़ को देखते हुए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में दो सीनियर मोस्ट जजेस को भी यहाँ पर ऐड कर दिया गया। तो मतलब 1981 में एक जज के साथ स्टार्टिंग हुई थी, 1993 के अंदर ये टोटल तीन जज हो चुके हैं जो कि अलग-अलग जजेस को अपॉइंट कर रहे थे। लेकिन अभी भी बात बनती नहीं है। 1993 से केस बढ़ता है आगे 1998 के अंदर पहुंचता है। अब यहाँ पर आता है ये थर्ड जज केस। अब यहाँ पर प्रेसिडेंट के रेफरेंस के बेसिस पर होता यह है कि इस कॉलेजियम सिस्टम को पूरे पांच मेंबर की बॉडी बना दिया जाता है, मतलब कि तीन पहले से हैं, दो मेंबर और ऐड करे गए। अब बोला ये सिस्टम अच्छे से वर्क करेगा। अब ये पांच मेंबर्स हैं जो कि आपस में डिस्कशन करेंगे, कंसल्टेशन करेंगे और उसके बाद में किसी दूसरे जज को अपॉइंट करेंगे। ये यहाँ पर इस प्रकार से हमारा ये जो कॉलेजियम सिस्टम है या फिर ये जजेस केस हैं वो एक तरीके से आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि कैसे कैसे यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है, कौन-कौन अपॉइंट करता है। तो देखो मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, ये जो हमने देखा कि कॉलेजियम सिस्टम कैसे बना, इसके अंदर पांच जज कैसे हुए, तो इन पांच जजों में से सबसे मेन जज आपको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ही देखने को मिलेंगे, बाकी चार सीनियर मोस्ट जजेस हैं, लेकिन मेन यहाँ पर सीजेआई ही देखने को मिल जाते हैं। अब पहला क्वेश्चन तो दिमाग में आएगा कि सीजेआई को कौन अपॉइंट करता है, क्योंकि पहले सीजेआई को अपॉइंट कौन करता है पहले आपको ये समझना होगा, उसके बाद कहानी को आगे बढ़ाएंगे। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जैसे कि आज के टाइम पर हमारे एन वी रमन साहब हैं, तो जो प्रेसिडेंट होता है इंडिया का वही यहाँ पर अपॉइंट करता है सीजेआई को। ध्यान रखना, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कौन अपॉइंट करता है, हमारे प्रेसिडेंट, हमारे राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं। साथ ही साथ जो दूसरे सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं वो भी यहाँ पर अपॉइंट प्रेसिडेंट के थ्रू ही किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर कॉलेजियम सिस्टम का एक रोल आ जाता है, वो मैं आप लोग को आगे थोड़ी देर में बताने वाला हूँ।
अब होता क्या है कि तो देखो, जब हमारे chief justice of India appoint हो रहे होते हैं तो ऑब्वियस सी बात है उस समय कोई दूसरे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हुए हैं, तो जो इस समय करंट पर हैं, जैसे मान लो आज के टाइम पर एन वी रमन साहब बने, एन वी रमन साहब से पहले कोई सी जे आई हुआ करते थे। अब जब एन वी रमन साहब बनने वाले थे तो जो पुराने वाले सी जे आई थे उन्होंने भी यहाँ पर बोला कि हाँ ठीक है, उनका भी एक रिकमेंडेशन होता है कि भाई कौन यहाँ पर सी जे आई बनना चाहिए, तो उन्होंने भी बोला ठीक है हाँ एन वी रमन साहब को बना देना चाहिए, तो उसके बाद यहाँ पर बन जाते हैं। प्लस एक, एक चीज़ ये हो गई, और दूसरी चीज़ यहाँ पर यह भी होती है, आपको एक चीज़ के ऊपर और ध्यान रखना होगा, वो चीज़ यहाँ पर यह है कि जो जज है वो यहाँ पर एक सीनियरिटी के अंदर होना चाहिए, मतलब कि जिस जज को आप लोग सी जे आई बना रहे हो वो यहाँ पर एक सीनियरिटी के कैटेगरी के अंदर हो, उसी को आप लोग बना सकते हो। क्लियर हुआ? और फिर उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर ये सारा मुद्दा पहुँचता है यूनियन लॉ मिनिस्टर पर। यूनियन लॉ मिनिस्टर फॉरवर्ड करता है अपनी रिकमेंडेशन हमारे प्राइम मिनिस्टर को, मतलब कि जो हमारा पूरा का पूरा देश का लॉ मिनिस्टर है वो रिकमेंडेशन करता है हमारे प्राइम मिनिस्टर को, और प्राइम मिनिस्टर एडवाइस देते हैं प्रेसिडेंट को कि भाई हाँ इनको सी जे आई बना देना चाहिए। ऐसा यहाँ पर प्रोसेस होता है। फिर प्रेसिडेंट यहाँ पर उसको सी जे आई बना देते हैं, मतलब इसमें हमारे पुराने वाले सी जे आई का रोल है, प्लस यूनियन लॉ मिनिस्टर, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर, देन फाइनली यहाँ पर प्रेसिडेंट जो है लास्ट में अपॉइंट करते हैं। इसी वजह से ऊपर बोला गया कि प्रेसिडेंट यहाँ पर अपॉइंट करते हैं सी जे आई को। क्लियर हुआ? बाकी आप लोग यहाँ पर बता सकते हो कि आज के टाइम पर हमारे लॉ मिनिस्टर कौन है, ठीक है, नीचे कमेंट सेक्शन में उनका नाम जरूर बताना। अब आपने समझ लिया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कैसे अपॉइंट किया जाता है। अब बात करते हैं बाकी सुप्रीम कोर्ट के जजेस कैसे अपॉइंट होते हैं। तो बाकी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए ही कॉलेजियम सिस्टम बनाया गया, ठीक है। तो अदर जजेस जो भी हैं टॉप कोर्ट के, इनको यहाँ पर आप कह सकते हो लाया जाता है कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से। कॉलेजियम सिस्टम के अंदर जो चार मेंबर्स हैं और एक सीजीआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, ये आपस में कंसल्टेशन करते हैं, बातचीत करते हैं और फिर उसके बाद किसी व्यक्ति को रेकमेंड करते हैं। अब जो भी यहाँ पर बातचीत करने वाले लोग हैं, मतलब सीजीआई के जो भी मेंबर्स हैं, वो सब अपने ओपिनियंस को रिकॉर्ड करते हैं राइटिंग में, और यहाँ पर आप कह सकते हो उसको पूरे फाइल का एक हिस्सा बनाया जाता है। और उसके बाद वो मुद्दा जो भी यहाँ पर चीज़ें सेट कर ली गई हैं कि हाँ भाई अब इस व्यक्ति को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाना है, जो भी यहाँ पर सीजीआई मेंबर्स डिसाइड करेंगे वो सब भेज देंगे कहाँ पर, वो सब यहाँ पर आप कह सकते हो रिकमेंडेशन दे दिया जाएगा लॉ मिनिस्टर को। तो लॉ मिनिस्टर के पास सारी बातें आ गई कि हाँ सीजीआई ने क्या डिसाइड किया, वो कॉलेजियम सिस्टम ने क्या डिसाइड किया। फिर क्या होगा, जो लॉ मिनिस्टर है वो इस पूरे फाइल को आगे फॉरवर्ड कर देगा प्राइम मिनिस्टर को, और प्राइम मिनिस्टर को सही लगेगा तो प्राइम मिनिस्टर एडवाइस देंगे प्रेसिडेंट को, फिर फाइनली प्रेसिडेंट यहाँ पर घूमकर आकर सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट कर लेंगे। इसी वजह से स्टार्टिंग में जब मैंने बताया कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही अपॉइंट करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अंदर अपॉइंटमेंट में एक प्रोसेस वो आ जाता है कॉलेजियम सिस्टम वाला। आगे बढ़ते हैं। अब हमने काफ़ी सारी बातें पढ़ ली यहाँ पर, सीजीआई के बारे में पढ़ लिया, सुप्रीम कोर्ट के जज के बारे में पढ़ लिया। अब बात कर लेते हैं हाई कोर्ट के जज के बारे में, एक ही पॉइंट बचा हुआ है। चलो अब क्या होता है, देखो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अलग हैं, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आपको अलग देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब जो चीफ जस्टिस हैं हाई कोर्ट के, इनको यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है एक पॉलिसी के बेसिस पर। क्या होता है यहाँ पर, मतलब कि जो भी यहाँ पर चीफ जस्टिस होगा हाई कोर्ट का, वो उस स्टेट के बाहर का होगा। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, जो हाई कोर्ट के जजेस होते हैं वो रिकमेंड करते हैं एक कॉलेजियम के माध्यम से। देखो अगेन हाई कोर्ट के लेवल पर भी कॉलेजियम सिस्टम वर्क करता है। अब यहाँ पर जो कॉलेजियम है इसके अंदर सीजीआई हैं प्लस दो और सीनियर मोस्ट जजेस हैं, ये यहाँ पर मिलकर डिस्कशन करेंगे। उसके बाद डिस्कशन करने के बाद ये रिकमेंडेशन देंगे हमारे चीफ मिनिस्टर को, क्योंकि अब यहाँ पर बात आ गई है स्टेट के बारे में, है ना। तो राज्य के अंदर क्या होना है, चीफ मिनिस्टर, तो ये अपना रिकमेंडेशन देंगे चीफ मिनिस्टर को। अभी क्या हो रहा था, अभी हम लॉ मिनिस्टर को दे रहे थे, तो रिकमेंडेशन अब स्टेट के लेवल पर चीफ मिनिस्टर के पास जाएगा, जो कि चीफ मिनिस्टर बाद में गवर्नर को एडवाइस देगा। गवर्नर इस प्रपोजल को सेंड करेंगे यूनियन लॉ मिनिस्टर के पास में, और उसके बाद में यहाँ पर हाई कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट हो जाएगा। क्लियर हुआ? I hope आप लोग यहाँ पर इसको काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। सारी बात हम लोग ने कवर कर ली है। इनफैक्ट आपका पॉलिटी का ये पूरा का पूरा चैप्टर भी कवर होता हुआ चला जा रहा है। लेकिन अब इस कॉलेजियम सिस्टम के अंदर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, लूप होल्स निकल कर आ रहे हैं, जिसको लेकर काफ़ी बार मुद्दा उठता है। वो लूप होल्स क्या क्या है उसको डिस्कस करते हैं। पहला लूप होल है लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी। यहाँ पर प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी नहीं है। यहाँ पर पाँच जजेस हैं, आपस में मिलकर डिस्कशन कर कर किसी भी जज को अपॉइंट कर रहे हैं, तो किसी को कुछ पता ही नहीं चल रहा। यहाँ पर नेपोटिज्म का स्कोप बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। नेपोटिज्म आप लोग समझते होंगे, मतलब कि अपनी फैमिली के लोगों को बढ़ावा दिया जा सकता है, तो ये इसका स्कोप काफ़ी बढ़ता चढ़ता निकल कर आ सकता है। तो ये कहीं ना कहीं इसके अंदर कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं देखने को मिली, किसी को कुछ पता नहीं चलता, अपने हिसाब से लोग अपॉइंट कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। दूसरी प्रॉब्लम, जजेस अपॉइंट कर रहे हैं दूसरे जज को, तो ये भी अपना में प्रॉब्लम है, जो कि खुद अभी यहाँ पर ये स्टेटमेंट है जो कि हम लोग कवर कर रहे हैं, यही तो स्टेटमेंट है जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला कि जज दूसरे जज को अपॉइंट कर रहा है, तो ये अपने आप में एक प्रॉब्लम वाली चीज ही देखने को मिल जाती है, ठीक है। दूसरा लूप होल यह है। तीसरा लूप होल, बहुत से लोग यहाँ पर बिलीव नहीं करते कि भाई यहाँ पर पूरा डिस्क्लोजर करना चाहिए। देखो होता क्या है, काफ़ी बार जजेस का ट्रांसफर वगैरह हो गया है, अब जजेस का ट्रांसफर वगैरह भी होता है, आपको पता होगा। अब क्या होता है, कुछ लोग बिलीव नहीं करते कि हाँ इसके बारे में डिस्क्लोजर होना चाहिए, कि इस, मतलब इसके बारे में बताना चाहिए कि क्यों हमने जज को ट्रांसफ़र किया है। तो ये भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है कॉलेजियम सिस्टम की, ठीक है। तो ये लोग ये नहीं बता, अगर किसी जज को ट्रांसफ़र करते हैं तो ये नहीं बताते कि क्यों ट्रांसफ़र किया, हो सकता है अपनी दुश्मनी निकाल लो या कुछ भी हो सकता है यार, है ना। मतलब कि जो भी ये लोग डिसाइड करके काम कर रहे हैं वो सब बाहर नहीं आ पा रहा है, वो सब डिस्क्लोज नहीं हो पा रहा है, ठीक है। अब क्या है, यही यहाँ पर अपने आप में एक लूप होल, एक अपने आप में प्रॉब्लम बन जाता है हमारे कॉलेजियम सिस्टम का। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर।
नेक्स्ट आर्टिकल एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल होने वाला है आर्ट एंड कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप कह सकते हो कि जैसे आप लोग आर्ट एंड कल्चर की कोई भी बुक उठाओगे, नितिन सिंघानिया की उठा लो, वहाँ पे पढ़ोगे तो उसके अंदर अवार्ड्स नाम का एक चैप्टर है जहाँ से क्वेश्चन आते हैं और वहाँ से हम लोग यहाँ पर इस आर्टिकल को रिलेट करने वाले हैं। मतलब आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हम बात करेंगे संगीत नाटक अकेडमी के बारे में, प्लस संगीत नाटक के साथ साथ ललित कला अकेडमी के बारे में। इन अकेडमी के बारे में पढ़ेंगे और उसके साथ साथ इन अकेडमी के अवार्ड्स के बारे में भी हम लोग पढ़ने वाले हैं। हुआ क्या है, आप देख पाओगे पीआईबी का आर्टिकल है। हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है श्री एम वेंकैया नायडू, इन्होंने अभी यहाँ पर संगीत नाटक अकेडमी और ललित कला अकेडमी के फेलोशिप और अवार्ड्स को दिया है। काफ़ी सारे लोगों को ये अवार्ड्स दिए गए हैं। ये आप देख पाओगे हमारे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का ट्वीट भी है जो ये अवार्ड्स दे रहे हैं काफ़ी सारे लोगों को। अब यहाँ पे हम देखेंगे किन किन लोगों को अवार्ड दिया गया। वाइस प्रेसिडेंट ने संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप और संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड दिया है साल 2018 वाला। तो इस साल 2018 वाले पुरस्कार दिए गए हैं 44 आर्टिस्ट को, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो जिसमें से 4 फेलोज हैं और 40 अवार्डीज हैं। उसके बाद साथ साथ इन्होंने यहाँ पर ललित कला अकेडमी को भी यहाँ पर एक तरीके से ये वाला अवार्ड भी प्रेजेंट कर दिया है। ये साल 2021 वाला अवार्ड है, ये 23 लोगों को दिया गया है, 3 फेलोज को, फेलो मतलब जो कि फेलोशिप ले रहे हैं, और 20 नेशनल अवार्ड्स को यहाँ पर, मतलब जो भी नेशनल अवार्ड्स है वो दिए गए हैं। तो यहाँ पर 23 लोगों को ललित कला अकेडमी अवार्ड और ऊपर 44 लोगों को संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड। तो लेकिन यहाँ पर आपसे डायरेक्टली ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि कितने कितने लोगों को अवार्ड दिया गया है, तो आप लोग ज़्यादा इसके बारे में फोकस मत करना, यहाँ पर सिर्फ इंपॉर्टेंट मुद्दे के ऊपर आओ। अब बात करते हैं पहले हम लोग संगीत नाटक अकेडमी के बारे में। देखो, संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप के बारे में आपको बताऊंगा, फिर उसके बाद इस अवार्ड के बारे में बताऊंगा, फिर उसके बाद अकेडमी के बारे में बताऊंगा। पहले हम लोग बात करते हैं इसके फेलोशिप के बारे में। फेलोशिप क्या है? देखो, संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप एक हाईएस्ट ऑनर है। ये हाईएस्ट ऑनर कौन देता है? ये यहाँ पर संगीत नाटक अकेडमी ही देती है। ये ऑनर किसको दिया जाता है? किसी भी व्यक्ति को दिया जा सकता है, ठीक है। अब उस व्यक्ति के लिए कोई भी nationality, race, caste, religion, creed, sex, इसको लेकर कोई भी भेदभाव नहीं होगा और यहाँ पर हर एक व्यक्ति इसके लिए एलिजिबल है। नाउ ये जो फेलोशिप है अकेडमी की, ये एक मोस्ट प्रेस्टिजियस मानी जाती है, बहुत ज़्यादा मुश्किल से मिलती है ये बोला जाता है। प्लस यहाँ पर ये अभी 40 नंबर्स तक यहाँ पर लोगों को मिली हुई है, एक और यहाँ पर बताया गया है जो कि रिस्ट्रिक्टेड है to 40 numbers at any given time, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया कि जो ये ओनर है अकेडमी फेलोशिप के, मतलब कि जो ओनर है, सॉरी, ये जो ऑनर है अकेडमी फेलो का, ये आप लोग देख पाओगे इसके अंदर क्या दिया जाता है। तो अकेडमी फेलो जिसको दी जाती है उसमें यहाँ पर 3 लाख रुपए दिए जाते हैं। 3 लाख रुपए के साथ साथ ताम्रपत्र और अंगवस्त्रम दिया जाता है। ताम्रपत्र यहाँ पर क्या है, जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे, एक सेकंड में आपको दिखा देता हूँ, इनके हाथ में है, है ना, ये हो गया। और उसके साथ साथ यहाँ पर शॉल वगैरह दी जाती है। ये चीज़ें यहाँ पर दी जाती हैं इस अवार्ड के अंदर में।
इस फेलोशिप के अंदर में। अब बात करते हैं इसके अवार्ड के। फेलोशिप अलग है, अवार्ड अलग है और अकेडमी अलग है। ये अकेडमी ही इन अवार्ड्स और फेलोशिप को प्रोवाइड करवाती है। तो फेलोशिप के बारे में आपने कवर कर लिया। अब बात करते हैं अवार्ड्स के बारे में। नाउ ये जो अवार्ड्स हैं ये दिए जाते हैं आर्टिस्ट को। आर्टिस्ट जो कि music, dance, theatre, traditional folk, tribal music dance, उसका ट्रेडिशनल यहाँ पर डांस हो गया, पपेट्री हो गई, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं इसके अंदर कोई भी यहाँ पर एक तरीके से महान है तो बेसिकली यहाँ पर उसको ये अवार्ड दिया जा रहा है। अब जो ये अकेडमी पुरस्कार है इसके अंदर एक लाख रुपए दिया जाता है। एक लाख रुपए के साथ साथ ताम्रपत्र और अंगवस्त्रम दिया जाता है, जो कि मैंने अभी आप लोगों को पिक्चर में दिखाया। तो ये हो गई बात हमारी किसकी, ये हो गई हमारे संगीत नाटक अकेडमी के बारे में। तो अकेडमी का फेलोशिप और अकेडमी का अवार्ड पढ़ लिया। अब मैं आपको इस अकेडमी के बारे में बता देता हूँ। कुछ फैक्ट्स हैं जो कि डायरेक्टली आपको प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं। जो ये संगीत नाटक अकेडमी है ये इंडिया की नेशनल अकेडमी है for music, dance and drama. इसको बनाया गया था एक रिजोल्यूशन के माध्यम से। उस समय जो ministry of education government of India है 1952 में इनके थ्रू यहाँ पर बनाया गया था। क्लियर हुआ? उसके बाद यहाँ पे बताया गया आज के टाइम पर यहाँ पर एक ऑटोनॉमस बॉडी है ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। इसको कौन फंड करता है? इसको हमारी सरकार फंड करती है अलग अलग स्कीम्स और प्रोग्राम्स के माध्यम से। प्लस ये जो अकेडमी है ये यहाँ पर अलग अलग इंस्टीट्यूशंस को एस्टेब्लिश करती है, उनको देखती भी है। जैसे कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा को देखने के लिए हमारी यहाँ पर ये संगीत नाटक अकेडमी है। उसके साथ साथ जवाहर नेहरू मणिपुर डांस अकेडमी को देखने के लिए, कथक केंद्र, और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे national projects of support to Kutiyattam को देखने के लिए। तो इन सारे आप कह सकते हो अलग अलग इंस्टीट्यूशंस को देखने के लिए हमारे पास संगीत नाटक अकेडमी देखने को मिल जाती है। तो हमने संगीत नाटक अकेडमी को पूरा पढ़ लिया। अब बात करते हैं ललित कला अकेडमी अवार्ड के बारे में। तो ये जो नेशनल ललित कला अकेडमी अवार्ड है ये यहाँ पर आप कह सकते हो दिया जाता है ताकि हम लोग किसी इंडिविजुअल को, मतलब बेसिकली किसी एक इंडिविजुअल को दिया जाता है ताकि हम लोग उसको जो उसने जो यहाँ पर मतलब कि आर्ट के फील्ड में जो काम किया है, ठीक है, उसके एक आउटस्टैंडिंग वर्क को हम लोग रिकग्निशन दे सकें, ठीक है, उसको एक पहचान दे सकें उसके काम को, इसी वजह से यहाँ पर यह अवार्ड दिया जाता है। नाउ अब ये जो भी जो भी अवार्ड ही होता है, जिसको भी अवार्ड दिया जाता है, उसको सेलेक्ट कैसे करते हैं? तो सेलेक्ट किया जाता है एक पैनल ऑफ जजेस के माध्यम से, ठीक है, जो कि नॉमिनेट किया जाता है इस अकेडमी के थ्रू। तो वो पैनल ऑफ जज यहाँ पर उस व्यक्ति को, उस अवार्डी को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं, देन उसके बाद यहाँ पर उसको ये अवार्ड दिया जाता है। क्लियर हुआ? चलो आगे बात करते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इस अकेडमी के बारे में। हमने अभी संगीत के बारे में पढ़ लिया, अब ललित कला अकेडमी के बारे में पढ़ते हैं। अगेन कुछ फैक्ट्स हैं, डायरेक्टली प्रीलिम्स से पूछे जा सकते हैं। नाउ ये जो अकेडमी है इसका उद्घाटन किया गया था 5 अगस्त 1954 में, उस समय के जो ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन थे मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, उनके थ्रू।
उसके बाद जो ये अकेडमी है इसको एक स्टैटूटरी अथॉरिटी दी गई थी 1957 में under the societies registration act 1860। उसके बाद बताया गया जब से यहाँ पर इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ है, इसने यहाँ पर हमारे पूरे देश के लिए काफ़ी सर्व किया है, इंडियन आर्टिस्ट को प्रमोट किया है, उनकी आर्ट्स को यहाँ पर का, काफ़ी सारे लोगों तक पहुँचाया है। फिर एट द लास्ट ये भी ध्यान रखना, ललित कला अकेडमी का हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ आर्टिकल्स थे। अब लास्ट में हम लोग फटाफट अपने क्वेश्चंस को देखेंगे, फिर उसके बाद एक छोटा सा ओवरव्यू लेंगे। तो आई होप आप लोगों ने पहले चीज़ तो अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा है तो इन क्वेश्चंस को आप लोग फटाफट सॉल्व कर पाओगे। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, enhance Pinaka M K one rocket system को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया राजस्थान के कौन से रीजन से, तो वो नाम बताना है। अगला क्वेश्चन जो थर्ड है, मतलब terminal high altitude area defence, ये बेसिकली यहाँ पर कौन से कंट्री का एंटी मिसाइल सिस्टम है, उस कंट्री का नाम बताना है। अगला question, dash of India appoints the CJI, मतलब कौन है भारत के जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करते हैं और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करने वाले व्यक्ति कौन है, उनका नाम बताना है। अगला क्वेश्चन, संगीत नाटक अकेडमी को बनाया गया था एक रेजोल्यूशन के माध्यम से, उस समय कौन से मिनिस्ट्री के थ्रू बनाया गया था, उस मिनिस्ट्री का नाम बताना है। अगला क्वेश्चन, ललित कला जो अकेडमी है इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, वो जगह का नाम बताना है। आई होप आप सभी लोग यहाँ पर इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स मैंने आप लोग को आगे प्रोवाइड करवा दिए, चाहो तो आप लोग यहाँ से चेकआउट कर सकते हो, अदरवाइज खुद सॉल्व करोगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। बाकी मैं आप लोगों को लेकर चलता हूँ फटाफट रिविजन की तरफ। जैसा आपकी डिमांड रहती है, एक छोटा सा रिविजन हो जाएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो रिविजन के साथ साथ मैं आप लोगों को जो भी मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछे हैं उन क्वेश्चंस के आंसर्स भी बता दूंगा। तो पहले आर्टिकल में हमने देखा पीएलआई स्कीम क्या है और पीएलआई स्कीम को कितना बड़ा खतरा है। Indian Express के अंदर इस आर्टिकल को कवर किया गया कि भाई हमारा जो नीति है वो प्लान कर रहा है कि हम लोग पीएलआई स्कीम की परफॉर्मेंस को मॉनिटर करें, इसको अच्छे से देखें। और पीएलआई स्कीम मतलब इसकी फुल फॉर्म है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। अभी क्या हुआ है इसके लिए, मतलब इसको देखने के लिए हमारे पास एक ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज है जिसको जून 2020 में बनाया गया था। ये पीएलआई स्कीम के अंदर जो भी कमियां उसको देखता है, फिर उसके बाद यहाँ पर उसके अंदर उन कमियों को सुधार करने के ऊपर वर्क करता है। बाकी हमने प्लानिंग ये करी है कि पीएलआई स्कीम के अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं, एक डेटाबेस को क्रिएट करने वाले हैं जहां पर सारा डेटा रखेंगे, क्योंकि अभी सबसे बड़ी प्रॉब्लम पीएलआई स्कीम के अंदर यही है कि हम लोग के पास प्रॉपर डेटाबेस नहीं है, जहां पर हम लोग प्रॉपर डेटा नहीं रख पा रहे हैं, प्लस कंपनीज को अच्छे से मॉनिटर नहीं कर पा रहे हैं कि कंपनीज के अंदर कोई वैल्यू ऐड हुआ है या नहीं हुआ है। और प्लस उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ये सारी प्रॉब्लम के साथ साथ आपको एक प्रॉब्लम ये भी देखने को मिल पाएगी कि हमारे पास जितनी भी कंपनीज़ हैं ज़्यादातर कंपनीज़ यहाँ पर एक या दो सप्लाई चेन के ऊपर डिपेंडेंट है, तो ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हम लोगों को देखने को मिल जाती है। ठीक है, उसकी वजह से यहाँ पर कंपनी इंसेंटिव्स के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाती हैं। तो ये सारी पीएलआई स्कीम की प्रॉब्लम्स हैं जिसको रिजॉल्व करने के बारे में चर्चा की गई है। पीएलआई स्कीम क्या होती है मैंने आपको बताया, कोई भी यहाँ पर कंपनी प्रोडक्शन कर रही है तो उसके बदले में यहाँ पर इंसेंटिव दिया जाता है इस स्कीम के अंडर में।
उसके बाद मैंने आपको बताया पीएलआई स्कीम आज के टाइम पर तीन इंडस्ट्रीज़ के लिए स्टार्ट करी गई थी मार्च 2020 में, जैसे कि यहाँ पर मोबाइल, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट और मेडिकल डिवाइसेस के लिए। फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया ऑटोमोबाइल ड्रोन के लिए, इलेक्ट्रिकल मैन्युफैक्चरिंग के लिए और भी टेलीकॉम सेक्टर के लिए। इन सभी चीज़ों के लिए ऑलरेडी हम लोग पीएलआई स्कीम जारी कर चुके हैं। इंसेंटिव्स यहाँ पर दिए जाते हैं इस स्कीम के अंडर में उसके सेल्स के बेसिस पर कि उसकी परफॉर्मेंस कैसी है उस कंपनी की, परफॉर्मेंस बेहतर है तो इंसेंटिव ज़्यादा मिलेंगे, सेल्स बेहतर है तो ज़्यादा इंसेंटिव मिलेंगे। तो इन सब चीज़ों के बेसिस पर इसमें इंसेंटिव मिलते हैं। बाकी मैंने आपको ये भी बताया कि जो ये पीएलआई स्कीम है वो चौदह सेक्टर्स के अंदर अनाउंस ऑलरेडी कर चुके हैं हम लोग, जैसे कि automobile, electronic, white goods, chemistry cell batteries, textiles, drones, इन सब के अंदर हम लोग ऑलरेडी यहाँ पर इस स्कीम का अनाउंसमेंट कर चुके हैं। इस स्कीम का मकसद क्या है तो मैंने आपको ये बता दिया। मकसद है कि जो इंडिया की डिपेंडेंसी है आज के टाइम पर अलग अलग देशों के ऊपर, उस डिपेंडेंसी को हम लोग ख़त्म कर दें, अपने कंट्री के अंदर खुद प्रोडक्शन को बढ़ाएं और जो भी हम लोग यहाँ पर पैसा खर्च रहे हैं बाहर के सामानों पर उसको कम कर दें। फिर यहाँ पर मैंने अगला आर्टिकल आपके साथ डिस्कस किया जहाँ पर हम लोगों ने ईपीआर सिस्टम के बारे में जाना, मतलब कि enhanced Pinaka M K one rocket system के बारे में। इस सिस्टम को अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है जिसकी वजह से ये चर्चा में आया। फिर उसके बाद हमने देखा ई पी आर एस की फुल फॉर्म कवर करी है। ई पी आर एस के साथ साथ जो ई डी एम है, एरिया डीनियल म्यूनिशन, इसकी भी टेस्टिंग करी गई है। इससे क्या होगा, हम लोग अपने पिनाका सिस्टम को और ज़्यादा मजबूत बनाने वाले हैं। पिनाका बेसिकली हमारे आप कह सकते हो जो पुराना वेरिएंट है उसी के अंदर एक अपग्रेडेड वर्जन ऐड कर दिया गया है ई पी आर एस, जिसकी अभी टेस्टिंग कहाँ से की गई है, राजस्थान के जो भी हमारा पोखरण रीजन है वहाँ से। तो पहला क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया था वो यही था, इसका आंसर आपको मिल गया। प्लस पिनाका को बनाया गया है डीआरडीओ की लैबोरेटरीज के थ्रू डेवलपमेंट करके। पिनाका के अलग अलग वेरिएंट्स हैं, किसी का रेंज 38 किलोमीटर है, किसी का 45 किलोमीटर आपको देखने को मिल जाता है। बाकी मैंने आपको बताया पिनाका क्या है, तो पिनाका यहाँ पर धनुष का नाम है जो कि राम जी ने तोड़ा था, देन उसके बाद सीता माता से विवाह किया था। फिर उसके बाद पिनाका का बैकग्राउंड मैंने आपको बताया कि हमारे डीआरडीओ ने पिनाका को स्टार्ट किया था बनाना 1980s के अंदर। ये बेसिकली एक ऑल्टरनेटिव था रशिया के ग्रैड सिस्टम का, मतलब रशिया के पास ये वाला सिस्टम था, इसके ऑल्टरनेटिव के बेसिस के तौर पर हम लोगों ने यहाँ पर पिनाका बनाया। फिर उसके बाद पिनाका सिस्टम के बारे में मैंने आपको समझाया। फिर मैंने आपको बताया कि देखो पिनाका की जो हमने सक्सेसफुली टेस्टिंग कर ली थी 1990s में, लेकिन उसके बाद जब सबसे पहली बार हम लोगों ने इसका इस्तेमाल किया तो वो 1919 का कारगिल युद्ध था। कारगिल वॉर के अंदर इस पिनाका मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल किया गया था। इसके वेरिएंट्स के बारे में मैंने आपको बताया, आपको अलग अलग वेरिएंट्स इसके देखने को मिल जाएंगे, एम के वन, एम के टू। उसके बाद हम लोगों ने अभी एक वेरिएंट के बारे में डिस्कशन किया। फिर मैंने आपसे एक क्वेश्चन डिस्कस किया था जो कि यूपीएससी 2018 में पूछा गया था। बाकी इस क्वेश्चन को मैंने आगे भी लगा दिया था, आपको पता होगा। यहाँ पे बात की गई है थाड की। थाड अक्सर न्यूज़ में देखने को मिलता है, वो क्या है, तो वो है एक अमेरिकन एंटी मिसाइल सिस्टम। उसके बाद अगले आर्टिकल मैंने आपके साथ डिस्कस किया कॉलेजियम सिस्टम के बारे में। हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का एक स्टेटमेंट है कि भाई जज, एक जज दूसरे जज को अपॉइंट कर रहा है तो ये सिस्टम बिल्कुल गलत है। तो जजेस का अपॉइंटमेंट बेसिकली होता है कॉलेजियम के माध्यम से, ठीक है। अब यहाँ पर कॉलेजियम सिस्टम कैसे वर्क करता है, कैसे आया, तो मैंने आपको बताया इसमें फर्स्ट जज केस, सेकंड जज केस और थर्ड जज केस आया था ये 1981, 1993 और 1998 के आसपास। देन उसके बाद लास्ट में हमारे पास पूरा का पूरा कॉलेजियम सिस्टम प्रिपेयर होता है जिसके अंदर पाँच जजेस होते हैं जो कि क्या करते हैं, जो कि यहाँ पर अपॉइंटमेंट करते हैं हमारे बाकी सारे जजेस का। लेकिन इस पाँच जजेस के अंदर हमारे major chief justice of India का भी रोल देखने को मिलता है। बाकी मैंने आपको बताया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कैसे अपॉइंट किया जाता है, तो उसको हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करते हैं। बाकी सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हमारा कॉलेजियम सिस्टम अपॉइंट करता है, ये मैंने आपको बताया। लेकिन अपॉइंटमेंट में काफ़ी अच्छे से डिस्कशन करने के बाद वो सब लॉ मिनिस्टर के पास जाता है, लॉ मिनिस्टर आगे प्राइम मिनिस्टर के पास फॉरवर्ड करता है, फिर प्राइम मिनिस्टर लास्ट में हमारे प्रेसिडेंट को एडवाइस देता है। फिर उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि हमारा कॉलेजियम सिस्टम के अंदर जो हाई कोर्ट के जजेस हैं वो कैसे अपॉइंट होते हैं, तो वो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के थ्रू अपॉइंट देखने अपॉइंटमेंट देखने को मिलता है। यहाँ पर कॉलेजियम सिस्टम के अंदर दो सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं और यहाँ पर चीफ जस्टिस होते हैं, जिनके बेसिस पर ये पूरा का पूरा कॉलेजियम सिस्टम यहाँ पर तय करता है और हाई कोर्ट के जजेस को यहाँ पर आप कह सकते हो कि लगभग अपॉइंट करता है। देन उसके बाद यहाँ पर क्या है, ये जो है रिकमेंडेशन वगैरह, ये सारा रिकमेंडेशन चीफ मिनिस्टर के पास में जाता है और फिर वो जो चीफ मिनिस्टर हैं वो एडवाइस करते हैं हमारे गवर्नर को। देन उसके बाद वहाँ पर वो प्रपोजल लॉ मिनिस्टर के पास में जाता है। बाकी मैंने आपको बताया कॉलेजियम सिस्टम में क्या क्या कमियाँ हैं, ट्रांसपेरेंसी नहीं देखने को मिलती है, प्लस उसके बाद जजेस एक दूसरे को अपॉइंट कर रहे हैं, वो प्रॉब्लम है, नेपोटिज्म यहाँ पर देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने संगीत नाटक अकेडमी के बारे में पढ़ा, पीआईबी के अंदर मेंशन किया हुआ है इसको। वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पर ट्वीट करके बताया कि हम लोगों ने अभी यहाँ पर ये संगीत नाटक और ललित कला अकेडमी अवार्ड्स दिए हैं काफ़ी सारे लोगों को, ये हमने डिस्कस किया। संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप क्या है मैंने आप लोगों को बताया, एक हाईएस्ट ऑनर है जो कि यहाँ पर संगीत नाटक अकेडमी के थ्रू दिया जाता है, इसमें कोई भी भेदभाव नहीं है और इसके अंदर लगभग तीन लाख रुपए दिए जाते हैं एक ताम्रपत्र और अंगवस्त्रम के साथ में। उसके बाद हमने संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड्स के बारे में जाना। ये जो अवार्ड्स हैं ये आर्टिस्ट को दिए जाते हैं, music, dance, theatre, traditional folk, tribal music, dance, theatre के अंदर दिए जाते हैं। प्लस यहाँ पर जो पुरस्कार है इसके अंदर एक लाख रुपया, साथ ही साथ ताम्रपत्र और अंगवस्त्रम दिया जाता है। बाकी ललित कला अकेडमी अवार्ड के बारे में हमने डिस्कशन किया। ये अवार्ड यहाँ पर दिया जाता है ताकि हम लोग किसी पर्टिकुलर एक इंडिविजुअल का जो भी उसका एक आउटस्टैंडिंग वर्क है फील्ड ऑफ आर्ट के अंदर उसको रिकग्निशन दे सकें। ललित कला अकेडमी अवार्ड के पहले मैंने आपको संगीत नाटक अकेडमी के बारे में बताया था। ये अकेडमी बेसिकली म्यूजिक, डांस और ड्रामा के लिए काम करती है। बाकी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यहाँ पर इसको क्रिएट किया था। आपके अगले क्वेश्चन का आंसर हो गया।
फिर उसके बाद हम लोगों ने ललित कला अकेदमी के बारे में जाना। ये जो अकेदमी है इसका उद्घाटन 5 अगस्त को हुआ था, मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। और इसका जो मेजर काम है वो यही है, इंडियन आर्टिस्ट को यहाँ पर आगे लेकर आना, उनको प्रमोट करना, बाकी सारे लोगों तक यहाँ पर उनको पहुँचाना। बाकी ललित कला अकेडमी का जो हेडक्वार्टर है वो आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिल जाता है। फिर उसके बाद ये क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए थे। आई होप आप सभी लोगों को इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स मिल चुके हैं और सभी लोग नीचे कमेंट सेक्शन में दे रहे होंगे। बाकी आप लोग को आंसर नहीं मिलते तो आप लोग एक बार यहाँ से भी इसको देख सकते हो। इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।